हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी गर्मियाँ जो है अच्छे से कट रही होगी। कि आप लोग बताइएगा किसके यहाँ पर कैसा वेदर है, कैसा नहीं है, क्योंकि मौसम आजकल बहुत ज़्यादा अच्छा हो रहा है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक शरबत की रेसिपी लेके आई हूँ, जो है कच्ची कैरी की शरबत। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आम भी, जिसको बोलते हैं, ठीक है, कच्चा आम जिसे बोलते हैं, कहीं पे आमी भी बोलते हैं, कहीं पे कैरी भी बोलते हैं। तो उसको मैंने यहाँ पे पील करके और इस तरीके से रफली चॉप कर दिया है। नाउ हमने यहाँ पे लिया है एक पैन और उसमें हमें ये आमी जो है या फिर कच्ची कैरी जो है, यहाँ पे हमें इनको डाल देनी है। आप किसी भी तरीके का आम ले सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे उसको पील करके, उसको अच्छे से वॉश करके पील करके उसका हरा पार्ट जो है उसको निकाल करके आपको इस तरीके से पैन में डालना है और उसको उसमें थोड़ा सा पानी डालना है और जिससे ये है गल जाए अच्छे तरीके से। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जानी चाहिए, तब तक हमें इसे चलाना है। उसके बाद यहाँ पे हमने लिया है मिक्सी का जार। उसमें हमने क्या करना है, एक मसाला प्रिपेयर करना है जो शरबत के लिए है। तो यहाँ पे मैंने लिया है बारीक सौंफ जो होती है, जो हम नॉर्मली रेगुलर बेसिस पे हम यूज़ करते हैं। यहाँ पे लिया है दो चम्मच मैंने सौंफ ली है और ये एक चम्मच करीब मैंने जीरा लिया है, साबुत जीरा जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है काली इलायची और साबुत वाली, और ये मैंने यहाँ पे चार लौंग के टुकड़े भी डाल दिए हैं। तो और यहाँ पे मैंने डाल रही हूँ इलायची, इससे अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और इसको आपके आपके हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको मसाला जो है इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा मतलब हैवी नहीं बनाना है, आपको मीडियम ही रखना है इसका मसाले का जो वो है। तो इसमें हमने यहाँ पे डाला है डेढ़ चम्मच काला नमक। आप इस हिसाब से दे, देखिएगा कि आप जो है कितना आम कच्ची कैरी का बना रहे हैं, तो इस हिसाब से यहाँ पे आप अपने हिसाब से मैच कर सकते हैं कि आपको कितना डालना है और कितना नहीं। आप कोशिश करें कि जो आप ये मसाला प्रिपेयर कर रहे हो वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा वीक भी नहीं होना चाहिए, मतलब लाइक कि बहुत ज़्यादा हल्का कि मज़ा भी ना आए शरबत में। उसके बाद यहाँ पे मैंने ली है चीनी, ये करीबन डेढ़ कटोरी के हिसाब से चीनी है। आप चीनी नहीं लेते हैं तो आप धागे वाली मिश्री को भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें आपको क्या करना है कि अगर आपने आधा किलो कच्ची कैरी ली है तो उसमें आपको ढाई सौ ग्राम मिश्री लेनी होगी या फिर ढाई सौ ग्राम चीनी लेनी है।
अगर आपके पास जो खट्टे वाले कैरी होती है, ज़्यादा खट्टी जो होती है, उसके लिए आप जितना आप आम भी लेंगे उतना ही आपको मिश्री और चीनी लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमने जो है इसका जो हमने कच्ची कैरी का वो बनाया था तो उसका मैंने यहाँ पे पेस्ट बना लिया है और उसको यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है। अब उसको ऐड करने के बाद इसको बिल्कुल पल्प की तरह बना लेना है कच्ची कैरी को और चाशनी में जो है मिला लेना है। अब हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो फ्लेम है वो मीडियम फ्लेम पर ही रहेगी, इसको बहुत ज़्यादा तेज़ आँच पर नहीं बनाना है, इसको हल्के हल्के मध्यम आँच पर ही बनाना है और इसको रेगुलर चलाते रहना है। इसमें याद रखना है कि आप अगर रेगुलर नहीं चलाओगे तो इसमें गुठलियाँ आ जाएँगी, लम्ब्स आ जाएँगे, जिससे ये जो सारा जो पेस्ट है जो हम बना रहे हैं कच्ची कैरी के शरबत के लिए, वो जो है इकट्ठा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे दिख भी रहा है आपको कि कहीं कहीं पे गुठलियाँ भी आ गई हैं, तो आपको कोशिश करना है कि वो गुठलियाँ ना आए। उसके बाद यहाँ पे हमने क्या करना है कि जो मसाला लिया है वो हमने इसमें सारा शामिल कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सारा मसा, मसाला जो है इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। जो ये मसाला जो है हमारे कच्ची कैरी के पेस्ट के साथ अच्छे तरीके से इसको भून लेना है, अच्छे तरीके से इसे पका लेना है। तो जैसे ही हमने मसाला डाला तो देखिए इसका कलर इस तरीके से चेंज हो जाएगा। तो ये कलर जो है इस तरीके से चेंज हो गया और इसको चलाते रहना है। अब हमें ये कैसे पता चलेगा कि जो ये मसाला है ये पूरी तरीके से अच्छे से पक गया है या ये जो कच्ची कैरी का जो ये पेस्ट है वो अच्छे तरीके से, तो इसमें जो हमारा चमचा है इस तरीके से एक लेयर बन जानी चाहिए। आप देख रहे हो यहाँ पे एक लेयर बन गई है। तो इस तरीके से हमें चेक करना है कि हमारा जो पेस्ट जो है वो रेडी हो गया है कि नहीं हो गया। अगर इस पर एक सिंगल कोट आ जाता है तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, अगर नहीं आता तो तब तक इसको हमें पकाते रहना है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि ये कितने अच्छे से हो गया है और इसको हम क्या करेंगे, स्टोर कर देंगे। आप इसको कांच के एक जार में ही स्टोर करना हो तो वो कांच का जो जार है आप जब स्टोर करोगे तो वो बिल्कुल अच्छे तरीके से धुला हुआ और साफ़ तरीके से साफ़ होना चाहिए। और इस वाले जो पेस्ट है इसको आप अगर फ्रिज में दो महीने भी नहीं रखोगे तो भी ये चलेगा अच्छे से। अगर आप फ्रिज में रख दोगे तो ये छः महीने तक आराम से चल जाएगा। ये लॉन्ग टेकिंग आप इसको रख सकते हो, स्टोर कर सकते हो इस तरीके से बना करके, और ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको बनाना कैसे है शरबत को। मतलब हमने इसका पेस्ट तो बना लिया, अब हम इसको शरबत कैसे बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे नमक और जीरा को इसके गार्निशिंग के लिए ग्लास में मैंने इस तरीके से किया है। आप चाहे तो इसको नॉर्मल भी कर सकते हो, बट मुझे इस तरीके से गार्निश करके पीने में ज़्यादा अच्छा लगता है प्रेजेंटेबली। उसके बाद यहाँ पे हमने जो ये बनाया है शरबत का पेस्ट, इसको हमने ग्लास में डालना है। आप अपने हिसाब से मीठा कम ज़्यादा के हिसाब से इसको डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे इतना डाल रही हूँ जितना मुझे चाहिए। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पर डाले थे और इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम चिल्ड पानी, बिल्कुल ठंडा पानी, क्योंकि गर्मियाँ हैं और गर्मियों में शरबत अच्छा लगता है, वो ठंडा होना चाहिए, एकदम चिल्ड होना चाहिए। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने इसमें डाल दिया है ठंडा पानी और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें काला नमक, चाट मसाला या नॉर्मल नमक भी डाल करके इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो या आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि किस किस ने इस रेसिपी को ट्राई किया है और आप सब लोगों को कैसा लगा। आप लोग फीडबैक देंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अब आप नेक्स्ट बताइएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो में क्या चाहिए। तब तक के लिए आप एंजॉय कीजिए अपने समर्स को और इस रेसिपी को।